मॉर्निंग, बहुत बहुत स्वागत है हमारे UX Design Master चैनल पे। और आज के वीडियो में मैं आपको बहुत ही बेसिक चीज़ बताने वाला हूं और ख़ास करके ये वीडियो उनके लिए है जो इस फील्ड में UI UX design field में आना चाहते हैं और उनके बेसिक टिप्स मैं आपको बताने वाला हूं। तो जी हाँ दोस्तों, इस साइट का नाम है mobbin.design और यहाँ पर हमें एक्सेस फ्री मिला है mobbin.design के माध्यम से और उनके माध्यम से मैं ये आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ कि कैसे आप डिज़ाइन UI UX create कर सकते हैं। ये हमें फ्री एक्सेस करने के लिए मिला है। तो सबसे पहले आपको मैं ये बता देता हूँ कि ऐप्स कितने कैटेगरी के होते हैं। जब आप इंटरव्यू में जाते हैं तो कुछ ही एप्लीकेशन के नाम पता होते हैं और आप एग्जैक्टली नहीं बता पाते हैं कि कितने आ, आ, तरह के एप्लीकेशन जो होते हैं ये मार्केट में बिलोंग करते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, आप देख रहे हैं जब यहाँ पे मैं ऐप्स पे क्लिक किया तो ऐप्स पे ये सारे फिल्टर ऑप्शन देने के बाद यहाँ पे business, education, entertainment, finance, food and drink, health, fitness और ट्रैवल, स्पोर्ट्स, ये सारे आपको फील्ड दिख रहे होंगे। सपोज दैट मैं अगर education पे क्लिक करता हूँ तो education से रिलेटेड एप्लीकेशन आपको यहाँ सारे दिख जाएंगे। और जब मैं इस पे क्लिक करता हूँ एक स्क्रीन पे तो ये एप्लीकेशन का पूरा डिटेल स्क्रीन आप स्टेप बाय स्टेप देख सकते हैं, जिससे कि आपको डिजाइन बनाने में काफ़ी आसान होता है। जैसे कि यहाँ पे मैंने फुल स्क्रीन कर दिया तो फुल स्क्रीन पे ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर दिख जाते हैं। चलिए हम बैक करते हैं और फुल स्क्रीन पे अगर दिखाएं तो अगर आपको व्हाइट बैकग्राउंड में देखना है, ब्लैक में देखना है तो आप इस तरह से यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये ऑप्शन हुआ कि आप किसी भी एप्लीकेशन का यहाँ पे टोटल स्क्रीन देख सकते हैं और उसके बाद आप सेव भी कर सकते हैं अगर आप हमारे जैसे सब्सक्रिप्शन प्लान लिए होंगे तो। लेकिन मैं मुझे सब्सक्रिप्शन प्लान फ्री में मिला है क्योंकि ये प्रमोट करने के लिए बताएं कि हम आपको फ्री एक्सेस देंगे, आप हमारे सॉफ्टवेयर ये डिज़ाइन के बारे में बता सकते हैं। ठीक है, अब मैं चलते हैं सब सबसे पहले यहाँ पर ऐप्स ऐप्स में आपको बताया कि फिल्टर में इतने तरह के एप्लीकेशन होता है। जैसे मान लीजिए कि आपको मेडिकल से रिलेटेड एप्लीकेशन बनाना है तो आप मेडिकल पे क्लिक कीजिए और ये मेडिकल से रिलेटेड एप्लीकेशन सारे आ जाएंगे। अगर आपको म्यूजिक से रिलेटेड एप्लीकेशन बनाना चाहते हैं तो ये म्यूजिक पे क्लिक कीजिए, म्यूजिक से रिलेटेड एप्लीकेशन जितने भी टॉपर एप्लीकेशन वर्ल्ड ओवर हैं ये सारे यहाँ पे ऑलरेडी स्क्रीन सारे दिए हुए हैं। जैसे आपको फोटोज एंड वीडियो से रिलेटेड एप्लीकेशन चाहिए तो आप फोटोज एंड वीडियो से रिलेटेड भी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। जैसे यूट्यूब का आप डिज़ाइन देखते हैं, जैसे कि आ, आ, ये वीडियो यूट्यूब पे ही है तो आप यूट्यूब का डिज़ाइन अगर पूरे स्क्रीन वाइज स्क्रीन देखना चाहते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं और इससे आप UI UX काफ़ी ही स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं क्योंकि इनके UI UX सिनारियो सारे स्टेप बाय स्टेप दिए होते हैं। ठीक है, अब मैं यहाँ से बैक करके ऑप्शन में आता हूँ।
और पैटर्न मोड में अब आता हूँ। पैटर्न मोड में मैं जा जाता हूँ, जैसे ऐप्स में जब क्लिक किया तो फिल्टर बाय कैटेगरी से आपने देख लिया कि इतने तरह के एप्लीकेशंस होते हैं। और जब भी एप्लीकेशन आप बनाते हैं तो सबसे पहले आप उसके कंपेटिटर एप्लीकेशन या उससे रिलेटेड एप्लीकेशन आप देख लेंगे और उसके बाद ही आप डिजाइन स्टार्ट करेंगे, या यूएक्स जर्नी या साइट मैप क्रिएशन या पर्सनल जर्नी जो भी करते हैं आप कर सकते हैं, क्योंकि आप सबसे पहले रिसर्च कंपेटिटर या उससे रिलेटेड एप्लीकेशन से ही करते हैं और प्रोडक्ट प्रोजेक्ट स्टार्ट करते हैं। चलिए हम पैटर्न की बात करें तो पैटर्न ही मुझे बताना है। पैटर्न में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ जो होती है ये आपका फिल्टर बाय कैटेगरी, जो कि आपको मैं ये बताऊंगा कि फिल्टर बाय कैटेगरी में आ, कितने तरह के एप्लीकेशन है ये तो आप देख लिए। उसके बाद फिल्टर बाय पैटर्न मतलब किस एलिमेंट्स को क्या कहते हैं। जब आप मोबाइल डिजाइन बनाते हैं तो मोबाइल डिजाइन बनाते समय उस एलिमेंट्स का नाम क्या-क्या होता है, किस तरह के स्क्रीन सिनारियो होते हैं। एक है सबसे पहले फिल्टर बाय एलिमेंट्स, तो फिल्टर बाय एलिमेंट्स भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो हम जब ऐप्स में गए तो आप देख रहे हैं कि ऐप्स में फिल्टर बाय केवल कैटेगरी है, जबकि पैटर्न में गए तो यहाँ पे तीन टैब आपको दिखाई दे रहे हैं, फिल्टर बाय कैटेगरीज जिसमें आप ये ही देख रहे हैं जो ऑप्शंस हैं। उसके बाद फिल्टर बाय पैटर्न में आप मॉड्यूल वाइज स्क्रीन देख सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपको स्क्रीन आर्टिकल एंड न्यूज से रिलेटेड देखना है तो आर्टिकल एंड न्यूज से रिलेटेड ये सारे रेफरेंसेज हैं जो कि डिजाइन बनाने में काफ़ी हेल्प करेंगे। सपोज दैट आपको साइन अप का स्क्रीन चाहिए तो साइन अप स्क्रीन पे आप क्लिक कर दीजिए और साइन अप से स्क्रीन ये सारे स्क्रीन्स दिए हुए हैं। आप किसी भी तरह के sign in sign up option यहाँ रेफरेंस लेकर के डिजाइन क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद है मान लीजिए कि लॉगिन स्क्रीन आपको क्रिएट करने हैं तो लॉगिन से रिलेटेड यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं। उसके बाद जिस मान लीजिए कि आपको नेविगेशन से रिलेटेड आइडिया लेना है कि नेविगेशन कैसे होता है मैप का, तो यहाँ से आप इस तरह का रेफरेंस। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट जो है ये आपको मैं बता रहा हूँ फिल्टर बाय, यहाँ से आपको क्लियर करना है और क्लियर करने के बाद यहाँ पे आपको फिल्टर ऑप्शन पे जाना है और फिल्टर ऑप्शन में सबसे पहले आप देख रहे हैं नेविगेशन। तो आपको ये समझना है कि हमारे मोबाइल एप्लीकेशन जो बनाते हैं उसमें किस एलिमेंट का क्या नाम होता है। तो इस सेक्शन में आ, हमारे आ, जो है पांच कैटेगरी डिफाइन किए हुए हैं। एक ऑप्शन जो है वहां पे बार ऑप्शन है, बार में डिफरेंट डिफरेंट तरह के बार हैं, जिसमें नेविगेशन बार है, Tab Bars है, टैब्स है, टूल्स बार है। उसके बाद कंटेनर है। कंटेनर में क्या क्या चीज़ें आते हैं, जैसे एक्शन शीट आते हैं, बैकड्रॉप्स आते हैं, बैनर्स आते हैं, Bottom Sheets आते हैं, कार्ड्स आते हैं, chips, data tables, image list, list, navigation drawer, side sheet. उसके बाद कंट्रोलर के ऑप्शंस में आपका बटन्स आ जाते हैं, चेक बॉक्स हैं, रेडियो बटन आते हैं, फेब आते हैं, पेज कंट्रोलर्स आते हैं। इमेजनरी में आपको इमेज से related hero images, informational, thumbnail. अब आपको आ, शायद ये पता नहीं होगा हीरो इमेजेज किसे कहते हैं, तो ये सारे चीज़ें हम नेक्स्ट वीडियो में भी बनाऊंगा, क्योंकि ये काफ़ी बड़ा टॉपिक्स है और हर एक स्टेप बाय स्टेप जो ऑप्शन है ये सारे हम डिफरेंट डिफरेंट वीडियोज में एक्सप्लेन करके बताऊंगा। ठीक है, तो ये हमारा सीरीज जो है वीडियो का सीरीज नंबर वन है, जिसमें हम आपको ये बता रहे हैं। चलिए सबसे पहले आपको बता देते हैं कि यहाँ पे ए टू जेड अगर करते हैं तो यही ऑप्शन ए टू जेड से आप फिल्टर करके देख सकते हैं, और अगर आप टॉगल ऑन करते हैं और ऑफ करते हैं तो आप सेक्शन वाइज देख सकते हैं। सबसे पहले नेविगेशन बार, नेविगेशन बार पे जब मैं क्लिक करता हूं तो आप ये नेविगेशन बार का स्क्रीन देखते हैं, जो कि इतने सारे नेविगेशन का स्क्रीनशॉट का सैंपल है। तो ये जो आप ऊपर देख रहे हैं ये सारे नेविगेशन बार हैं। यहाँ पर जितने भी आप देख रहे हैं ये जो टॉप वाला पार्ट होता है इसको नेविगेशन बार बोलते हैं। यहाँ से यहाँ जो स्टेटस होता है ये नेविगेशन बार है। ये सारे एग्जाम्पल हैं नेविगेशन बार का, जो ऊपर वाला आप फील्ड देख रहे हैं। उसके बाद अगर हम नेविगेशन बार का लार्ज टाइटल की बार बात करें कि लार्ज टाइटल क्या होता है, नेविगेशन बार का टाइटल कौन सा होता है, तो टाइटल होता है आपका ये जो आप कंटेंट देख रहे हैं ये टाइटल बार है। ये भी ब्राउज द कैटलॉग ये टाइटल बार है। सेल्स मतलब जो स्क्रीन्स का रियल स्क्रीन का जो नेम होता है, जैसे ये शॉप है, माई प्रोफाइल है, होम है, ये स्क्रीन्स का टाइटल बार होता है जो आपको बोल्ड बोल्ड में दिख रहे हैं आपको ऊपर में, जैसे search, assign, inbox, pull request, issues, home, ये सारे जो हैं आपका ऑप्शन दिख रहे हैं। ये नेविगेशन बार है जिसको हम लार्ज टाइटल कहते हैं। उसके बाद Tab Bars किसको कहते हैं ये देख लीजिए। Tab Bars आपका जितने भी देख रहे हैं बॉटम में, बॉटम में जो ये बार होते हैं इसको हम Tab Bars कहते हैं। तो Tab Bars का ऑप्शन यहाँ पर ऑप्शन सारे जो है दिखाई दे रहा है। ये सारे जो फुटर में लगे हुए हैं Tab Bars, यही ऑप्शन जो है आपका Tab Bars है। यहाँ पे ये ये सारे Tab Bars हैं।
तो टैब बार इसी जो है मैक्सिमम टैब बार आप आईफोन में फाइव रख सकते हैं और टू भी रख सकते हैं, थ्री भी रख सकते हैं, फोर, फाइव, लेकिन फाइव से आपको ज़्यादा नहीं रखना है क्योंकि टचेबल एरिया जो होता है वो 44 का होता है और 44 से आपको मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री थ्री सिक्सटी और आपको थ्री सेवेंटी फाइव के आसपास टोटल विड्थ होता है इसका आईओएस का, आईफोन एक्स का जो डिजाइन्स होते हैं। उसके बाद हम टैब्स की बात करें तो टैब्स किसको कहते हैं, तो टैब्स यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जितने भी नेविगेशन का जो ऑप्शन है ऊपर, ये इसको हम टैब्स कहते हैं। जैसे now, music, gaming, news, film, मतलब नेविगेशन बार के नीचे जो जस्ट ऑप्शन आते हैं उसको हम टैब्स कहते हैं। ये सारे टैब्स हैं। ये जितने भी एग्जाम्पल देख रहे हैं, ऑल रिसेंटली रिसेंटली अपलोडेड, ये सारे टैब्स का एग्जाम्पल हैं। ये टैब्स है, योर बास्केट, सेव्ड, ये टैब्स का एग्जाम्पल्स हैं। अब यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि टूल्स टिप्स किसको कहते हैं, sorry tools bar. Tools bar जैसे आप कोई पेज पे गए, जैसे फोटो एडिटिंग करने गए, तो फोटो एडिटिंग करने पे किसी एक पार्टिकुलर पेज पे जब मल्टीपल टूल होते हैं, जैसे कि एडिट करना या डिलीट करना या क्रॉप करना, ये सारे टूल्स हैं। तो जिस प्लेट पे ये सारे टूल्स रहते हैं उसको हम टूल्स बार कहते हैं। तो टूल्स बार और टैब्स बार में डिफरेंट होता है। टूल्स बार एक पार्टिकुलर पेज का एक्शंस होते हैं, जो सारे एक्शंस होते हैं, लेकिन Tab Bars का मतलब नेविगेशन चेंजेज होते हैं, जो सारे चेंजेज होते हैं। टोटल का टोटल जो है आपका नेविगेशन में चेंज, पेज चेंज होते हैं, जैसे होम पेज, प्रोफाइल पेज और एक्सप्लोरिंग सेटिंग, ये सारे जो हैं ये सारे पेज टैब्स का होता है। उसके बाद सर्च की बात करें तो Search Bars जो होते हैं, सर्च बार में आप देख रहे हैं ये सारे सर्च का फील्ड है, यहाँ पे ये सर्च बार है। तो जिसमें हम सर्च करते हैं, जिस टेक्स्ट फील्ड में आ, सर्चिंग करते हैं उसको हम सर्च बार कहते हैं। तो ये जो है आ, इस वीडियो में मैं आपको केवल बार तक ही ऑप्शन बताया हूं। नेक्स्ट वीडियो में आपको कंटेनर बताऊंगा कि एक्शन शीट क्या होते हैं, क्योंकि ये सारे बेसिक चीजें जब तक आपको नॉलेज नहीं होगा तब तक आप डिजाइन क्रिएट नहीं कर सकता। और किस केस में कौन सी चीजें अप्लाई करना चाहिए कंटेंट में, कंटेनर में। कभी-कभी एक्शन शीट के जगह कोई पॉपअप यूज कर लेता है, कहीं पॉपअप के जगह बॉटम शीट यूज करता है, तो ये थोड़ा कंफ्यूजन होता है। तो यहाँ पर आपको यूज करना है एग्जैक्टली कब किस केस में कौन सी बटन्स आपको या कौन सी कंटेनर यूज करना है, वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तो यहाँ पे आप नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे action sheet, backdrops, banners, bottom sheet, cards, chips, data tables, image list और list navigation drawer and side sheets. ये हमारे नेक्स्ट वीडियो का आ, वेट करेंगे, एक दो दिन के बाद वो भी वीडियो हम पब्लिश कर सकते हैं, या हो सकता है मैं सेम डेज भी पब्लिश कर दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको बेसिक के लिए काफ़ी इंफॉर्मेटिव रहा होगा, और ये वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, और यदि आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आकर के वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑन करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप ऑन नहीं करते हैं तो आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेंगे, और नोटिफिकेशन नहीं मिलेंगे तो आप नेक्स्ट सीरीज का वीडियो जो है से अपडेट नहीं पा सकते हैं। तो इसके लिए आप सब्सक्राइब चैनल को करके रख सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस करके रखना है, ताकि नेक्स्ट वीडियो जैसे ही मैं पब्लिश करूंगा आपके पास नोटिफिकेशन या ईमेल आ जाएंगे और फिर आप उस लिंक पे क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।